Classification of research by methods में जो अगली type of research qualitative approach में हमने जिक्र किया वो है केस स्टडी। सो अब हम केस स्टडी रिसर्च का कॉन्टेक्स्ट देखते हैं कि ये क्या है और कब इसको इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, केस के उसके नाम से जाहिर होता है कि ये केस स्टडी, अब इसमें केस को डिफाइन करना असल जॉब है। केस से यहाँ मुराद कोई एक इंडिविजुअल हो सकता है, कोई एक ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स हो सकता है, या किसी इवेंट को भी केस कहा जा सकता है। केस कहलाने के लिए जो स्पेशल चीज़ है वो उस इंडिविजुअल का या उस ग्रुप का या उस इवेंट का यूनिक होना है। बाकी जो रूटीन में इवेंट्स होते हैं ये उनसे हटके कोई होगा। ये इंडिविजुअल का एक्सपीरियंस, अगर हम इंडिविजुअल केस लेते हैं तो उसका इस मामले में जिसको हम स्टडी करना चाह रहे हैं एक्सपीरियंस दूसरों से यूनिक होना ज़रूरी है, तभी वो केस के तौर पे लेबल किया जा सकता है। सो केस ज़रूरी नहीं कि हर दफ़ा कोई एक इंडिविजुअल होगा या एक शख्स होगा, ये एक ग्रुप भी हो सकता है। मसलन पाकिस्तान की हॉकी टीम एक केस हो सकती है, हालांकि वो इंडिविजुअल नहीं है, वो बहुत सारे लोगों का मजमुआ है, तो वो एक केस के तौर पे काम आ सकता है। कोई एक शख्स हो सकता है, कोई इवेंट हो सकता है, कोई वाक़या हो सकता है जो हुआ और उस वाक़ये को हम एज ए केस स्टडी करना चाहते हैं। अब हमने जब केस सेलेक्ट किया तो उस केस के कुछ ऐसे पहलू हैं जिसकी बुनियाद पे उसे सिलेक्ट किया गया है। उन एस्पेक्ट्स पे इन डेप्थ इंफॉर्मेशन लेना, तफसील से इंफॉर्मेशन इकट्ठी करना और उसको उस कॉन्टेक्स्ट में एनालाइज कर सकना, ताकि आप उस वाक़े से जो लेसन सीखना चाहते हैं, उसके यानी कॉजेज़ हैं, उसकी वजह से बिहेवियर्स में चेंजेस हैं, कोई पैटर्न नज़र आता है चीज़ों का, उसको देखना चाहते हैं, कुछ भी आप उस पर स्टडी करना चाहते हैं तो आप उस केस को सामने रख के अपने स्टडी के सवालात को सामने रखते हुए उनके बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन इकट्ठी करते हैं। केस स्टडीज़ जो हैं बुनियादी तौर पे आपको बाकी रिसर्चेस के मुकाबले में ये अलाउ करती हैं कि आप चीज़ों को, किसी भी वाक़े को, किसी भी इवेंट को, किसी इंडिविजुअल को उन तमाम पहलुओं से स्टडी कर सकते हो जिसके लिए वो एक ऐसे एक्सपीरियंस से गुज़रा जो अमूमी तौर पे रूपज़ीर नहीं होता लोगों के साथ। मिसाल आप यूँ ले लीजिए, जैसे मैं नीचे लिखा हुआ कि एक शख्स जो किसी रेल रोड एम्प्लॉय है या रेलवे में काम करता है।
किसी दिन काम करते हुए वहाँ पे कुछ एक्सपीरियंस हुआ, उसे कोई ब्लास्ट हो गया किसी वजह से, कोई एक्सीडेंट हो गया और उस एक्सीडेंट के नतीजे में उस एक कोई चीज़ आके उसके जिस्म पे लगी और वो उसके ब्रेन में से गुजर गई। ये एक्सपीरियंस ना किसी को करवाया जा सकता है, ना ही इसका कोई और सेटअप है। ये कुदरती तौर पे होने वाला एक वाक़या है जो हो गया, और इस वाक़े के हो जाने के बाद लोग सरवाइव भी सारे नहीं कर पाते। अगर आपको याद हो पिछले दिनों जो पाकिस्तान में एक एयर एयरप्लेन क्रैश हुआ, तो उसमें हमारे एक जो पंजाब बैंक के एक ऑफिसर थे वो उसमें सरवाइव कर गए, बाकी बहुत सारे लोग उसमें अपनी जान से हाथ धो बैठे। अब वो एक पर्टिकुलर केस है जो आपको उस एक्सपीरियंस के बारे में तफसीलात दे सकते हैं जिस एक्सपीरियंस के बाद अमूमन सर्वाइवर्स नहीं होते या बहुत कम होते हैं। तो जिस ट्रॉमा से, जिस साइकोलॉजिकल स्टेट से वो गुज़रे, उसने उनकी शख्सियत को, उनके सोचने के अंदाज़ को, ज़िंदगी के रवैयों को किस तरह से इम्पेक्ट किया। अगर मैं इस बात को स्टडी करना चाहूँ और इसमें से ये लर्निंग चाहता हूँ कि इस तरह के सर्वाइवर्स जो हैं उनके लिए लाइफ सपोर्ट सिस्टम्स कैसे बनने चाहिए, तो मेरे लिए ये एक केस है। अब यहाँ से आपको जो बात समझनी है ना जी, वो ये है कि केस ऐसा नहीं होता जो ऑर्डिनरी रूटीन में ज़िंदगी हम गुजार रहे होते हैं और उसी की बुनियाद पे किसी को कभी केस डिक्लेयर कर दिया जाए। केस का यूनिक होना इसकी सबसे अहम बात है। सो केस स्टडी वाले डिज़ाइंस हर किसी टॉपिक पे इस्तेमाल नहीं किए जा सकते। मसलन मैं देखता हूँ हमारे यहाँ एक स्कूल है जो बहुत ज़्यादा आउट परफॉर्म करता है दूसरे स्कूल्स को, जबकि उसका एनवायरनमेंट ज़ाहिरन ऐसा नहीं लगता, उसकी लोकेशन, उसके असातिज़ा, कोई स्पेशल बात नज़र नहीं आती, लेकिन वो हमेशा बहुत अच्छा रिज़ल्ट देता है। मैं मैं आपको एक मिसाल अगर इसकी देना चाहूँ तो हम पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन के तहत बहुत सारी हर साल स्टडीज़ करते हैं लोगों के बच्चों की परफॉर्मेंस पे, और साउथ के कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो हमेशा उसमें दूसरे दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स को आउट परफॉर्म करते हैं, जबकि हमारी ज़ाहिरन परसेप्शन उनके बारे में या उनका जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, वहाँ का लिटरेसी रेट है, उनको ज़हन में रखें तो ये बात समझ में नहीं आती कि वो क्यों दूसरों से अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन उस पर्टिकुलर जगह पे कुछ ऐसी चीज़ है उस डिस्ट्रिक्ट में जो हर साल के रिज़ल्ट में उनको दूसरों से बेहतर दिखाती है। ये मेरे नज़दीक एक केस है।
क्योंकि ये यूनिक बात है जो बाकियों में नहीं होती जहां हम एक्सपेक्ट करते हैं। सो, आप इसको एज ए केस लेके, उस डिस्ट्रिक्ट को एज ए केस, इस इवेंट को एज ए केस लेके तो आप स्टडी करना चाहते हैं कि वो कौन से फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से वहाँ पे ये जो अनयूजुअल रिज़ल्ट है ये हमें हर साल मिलता है। सो, आप केस स्टडी में इसका मतलब ये हुआ कि सबसे अहम चीज़ जो फैसला करने की है किसी भी इंडिविजुअल को, किसी ग्रुप को या किसी इवेंट को, ये डिक्लेयर कर पाना क्लियर करेक्टरिस्टिक्स की बुनियाद पे कि ये एक केस है। अगर ये दुरुस्त हो जाए और ये केस होना उसका साबित हो जाए या डिफेंडेबल हो जाए तो फिर आप उसके ऊपर क्वेश्चंस डिज़ाइन करके उस इवेंट से मुतल्लिक या उस एक्सपीरियंस से मुतल्लिक आप डाटा इकट्ठा करते हैं और ये डाटा अपनी डेप्थ में और विड्थ में बड़ा होता है। इसके पहलू भी ज़्यादा होते हैं और हर पहलू की तफसीलात भी ज़्यादा इकट्ठी की जाती है और फिर उसके नतीजे में हम देखते हैं कि इससे लोगों के लाइफ पैटर्न्स में, रवैयों में क्या तब्दीली आई और उससे क्या लर्न किया जा सकता है दूसरे लोगों के सामने एक्सप्लेन करने के लिए कि इनका सपोर्ट सिस्टम कैसा बनना चाहिए। तो इस तरह की के एनवायरनमेंट में या इस तरह के मामले में जो रिसर्च सूटेबल होती है उसको केस स्टडी कहा जाता है।